पाकिस्तान से भारत आकर करीब दस जिलों में आतंक मचाने वाली टिडियों ने किसानों को बरबाद कर दिया है। साट साल में पहली बार ऐसा हुआ जब किसानों की रभी की फसल को इतना ज्यादा नुकसान हुआ है। तीन लाख हेक्टरे से जादा शित्र में खड़ी फसलों को टिडियों ने 75 फिसदी तक चट कर दिया है। टिडियों के घातक जुन्रों ने 1993 में पहली बार हमला किया था। लेकिन इस बार टिडियों ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं। पाकिस्तान से आई एक खत्रे ने एक तहाई राजिस्तान को अपनी जद में ले लिया है। अपनी खरीव की फसल को बरवात किया और अब नए हमलों की एक बड़ी लहर ने रवी की फसल को नुकसान होचाया है। अब सरों और किसानों के आखलों के मताबिक टिडियों के आतंक का शिकार सबसे ज़्यादा शी गंगानेगर जिला हुआ है। गंगानेगर में टिडियों के घातेक जुंडों ने 75 फिस्ती खड़ी फसलों को चट कर दिया है। इस में इस अंदर में मैं कहना चाहूंगा साहब के विकास हर उसमें होता है सदी में। यह जो अभी मसीन आई हूँ है यह एक विक्सित वर्जन है जो के हमारे जो एफए फूड एन अग्रिकल्चर औरग्नाइजेशन है। जिसके अंतरगत टिड़ी का जो है इंटरनेशनल लेवल पर काम किया जाता है। उन्होंने जो है यह बनाई थी और यह अभी नहीं आई है काफी साल पहले आ चुकी थी। और चूंकि इसके पहले हम लोग पावर डस्टर से कंट्रोल करते थे जिसमें केवल डस्ट उड़ाई जाती थी। मतलब कि पाउडर उड़ाया जाता था और वो बीएच सी पाउडर होता था जिसको अभी वर्तमान में बेहन कर रखा है। किसानों के मताबिक नए हमले एक पकवाड़े पहले शुरू हुए थे। किसानों का कहना है कि वर्तमान हमला शेत में अब तक का सबसे बड़ा हमला है। घैहू चना सरसों जीरा और तारा मीरा की फसलों पर टिड़्डियों का हमला जारी है। टड़ियां पौधे को नहीं खा रही, बल्कि फूलों को चबा रही है, जिससे फ़सल को जाता नुकसान हो रहा है श्री गंगा नगन में करीब एक लाख हेक्टेयर और बाकी नौज जिलों में करीब दो लाख छे हजार हेक्टेयर टिडियों के हमलों से फसल प्रभावित हो गई है। किसान बीस हजार रुपे प्रति एकर मौब्जा देने की मांग कर रहे हैं। इसका प्रशन उठता है सब यह क्यों इस्तेमाल किया गया। कारण यह है कि हमारे पास में एक्यूपमेंट है इनकी एक रेंज होती है। और रेंज होती है अब टिडियों ने उचे पेड़ पर भी बैठी हैं। अब उन टिडियों को कैसे नियंतरन किया जाए। तो उसके लिए एक प्रभावी धारा मारने के लिए हमने फायर बरगेट्स या टेक्टर माउंटेड इस्प्रेयर्स का प्रियोक किया गया है। जो कि बहुत ही अच्छा जिनोंने काम किया है और टिडियों का नियंतरन बड़ा सुद्रड हुआ है। राजिस्तान में मई 2019 में टिड्डियों ने पहली बार हमला किया था। तब इसे किसान, क्रशी विभाग और टिड्डी ने अंतरन दल कीट नाशिकों का छिरकाओ कर रहे है। लेकिन ये सबसे बड़ा हमला है। अभी विहालाद भी काबू हैं, लगाता टिड्डियों की ताधार बढ़ती जा रहे हैं। खासतोर पर जप पाकिस्तान से हवाओं के साथ पश्वी शित्र के उन चिलों में टिड्डियों ने फसलों को नुकसान किया है, जो भारत और पाकिस्तान की सीमा से सटे हैं। बैराल रवी की फसल पर 60 साल में पहली बार टिड्डियों का इतना बड़ा हमला हुआ है टिड्डी दल का ये हमला इस बार जाता खतरनाक माना जा रहा है क्योंकि इससे पहले जब 1993 में टिड्डी दल ने फसलों को चौपट किया था तो उस समय अक्टूबर में ठेंड के वज़े से टिड्डियों मर गई थी लेकिन इस वार सरदी का मौसम चरम पर होने के बाब जूर टिड्डी दल ना केवल सक्री हैं बलके उनका हमला उस जादा खतरनाक है सबसे जादा खतरनाक रिगिस्थानी टिड्डी होती है इस वार जो प्रजाती सक्री है वो रेकिस्थानी टिड्डियों की है एक वैस की टिड्डी की रफदार 12 से 16 किलोमीटर पत घंटा बताई गही है ये टिड्डियां किस कदर नुकसान दायक हो सकती है इसका अन्मान ऐसे लगाया जा सकता है कि टिड्डियों का एक छोटा सतल एक दिन में पच्चिस सो आदमियों के बराबर खाना खा सकता है जैसरमेर और बाड़मेर में जब टिड्डी का प्रकोप आतंकुआ ता मुक्यमंत्री अश्यों गेलोत ने खुद दारा किया गिर्दावरी के आदेश दिये बाद में यी टिड्डी पाली जोत्पूर होते में जारो और सिरोई में भी फस्लों को नस्ट और चट कर जुकी है नियंत्रन प्रभावी रहा है Uh ओर दिरे बात सामने आ रही है । पूरे परश्यॆं शेत्र में मंत्री स्ट्री में शॉदर ये चलिड्र के अधिकारी शक्रहिए सब्सक्राइब